दोस्तों नमस्कार। अब देखिए हम लोग अपने डे टू डे कन्वर्सेशन में हिंदी में कैसे बोलते हैं, किसके कहने पर तुमने यह कार खरीदी, किसके कहने पर वह तुम्हें गाली देता है, किसके कहने पर सोहन दिल्ली गया, या हम बोलते हैं किसके कहने पर तुमने यह लिखा, राइट। तो ये अक्सर हम लोग बोलते हैं। तो किसके कहने पर के लिए जो फ्रेज आता है that is at whose behest. Behest का मतलब होता है इशारे पर, संकेत पर। तो किसके कहने पर, बाकी फिर आपको एट हुज बिहेस्ट आपको शुरुआत में लिखना है। इसके बाद चूंकि सेंटेंस इंटरोगेटिव है तो आप फिर क्या करेंगे, हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करेंगे टेंस के अनुसार, फिर बाकी आप सेंटेंस के पार्ट को बनाएंगे। कैसे बनाएंगे देखिए जरा। पहला क्या दिया गया है, किसके कहने पर तुमने यह कार खरीदी, at whose behest did you buy this car. क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट था तो डिड का प्रयोग किया गया। किसके कहने पर वह तुम्हें गाली देता है, at whose behest does he abuse you. किसके कहने पर सोहन दिल्ली गया है, at whose behest has Sohan gone to Delhi. किसके कहने पर रेखा ने खाना बनाया, at whose behest did Rekha make food. ठीक है, यहाँ पे चूंकि डिड लिखा है तो डिड के साथ मेड नहीं होगा, that is in fact make, यहाँ पर मेक का प्रयोग होगा। तो ध्यान देंगे कि at whose behest did Rekha make food, make का प्रयोग करेंगे हम लोग, यहाँ पे मेक लिख देंगे, क्या ध्यान दीजिएगा। तो मेक फूड हो जाएगा, चूंकि डिड दिया गया, डिड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है, तो क्या हो जाएगा, at whose behest did Rekha make food. उम्मीद है कि आप लोग अच्छा कर पा रहे होंगे और धीमे धीमे इस तरह के sentences को आप लोग हिंदी में, जब हिंदी बोल रहे हैं तो हिंदी के साथ साथ इसे भी आप बोल रहे होंगे बीच बीच में अपने कन्वर्सेशन में, और आपका कॉन्फिडेंस बढ़ रहा होगा। Thank you very much.